Hello friends, Maa Saraswati classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इस क्लास में हम C R O cathode ray oscilloscope की थ्योरी को कवर करने वाले हैं। इससे पहले आपको बताना चाहेंगे DFCCIL के लिए post junior executive S N T electronics जो कि I T I level की पोस्ट है, इसके लिए हमारे एप्लीकेशंस पर एक Paid Course उपलब्ध है। अगर आप इससे जुड़ना चाहते हैं तो इस कोर्स की कुछ स्पेसिफिकेशन है जिसमें आपके टेक्निकल सिलेबस को इस कोर्स में कवर करवाया जा रहा है। पार्ट टू टेक्निकल जो सिलेबस है, जिनके टॉपिक्स को और सब टॉपिक्स को हमने एक प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया है, तो बहुत ही अच्छे तरीके से इन टॉपिक्स को हम कवर कर रहे हैं। बेसिक से लेकर के हाई लेवल तक की चीज़ों को इसमें कवर किया जा रहा है, ताकि आपको एग्ज़ाम में वो सभी चीज़ें मिल सकें जिनसे एग्जामिनर क्वेश्चंस बनाते हैं। तो इस कोर्स में आपकी थ्योरी होगी, टेक्निकल सब्जेक्ट को कवर करते हुए, साथ ही साथ एमसीक्यूज क्वेश्चंस को भी इसमें प्रैक्टिस करवाया जाएगा। क्लासेस की इसकी जो हैंड रिटन नोट्स हैं वो भी आपको इसमें उपलब्ध होंगे, पीडीएफ फॉर्मेट में होंगे और जिनको आप रिवीजन के लिए उपयोग कर सकते हैं। तो पहले 100 स्टूडेंट्स के लिए इसकी जो फीस है वो 599 रुपये है। तो अगर आप इस ऑफ़र का लाभ लेना चाहते हैं तो आप इन 100 स्टूडेंट्स के अंतर्गत आना चाहते हैं तो जल्दी से आप इस कोर्स में अपने को रजिस्टर कर सकते हैं, इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारा पार्ट टू है। इसमें से 50% क्वेश्चन यानी कि 60 क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। अभी इलेक्ट्रॉनिक्स मेजरमेंट एंड इंस्ट्रूमेंटेशन के अंतर्गत जो थ्योरी है उसको हमने कंप्लीट कर लिया है। बाकी के टॉपिक्स भी हम डेली कंप्लीट कर रहे हैं, जैसे कि ये सिलेबस है। तो आज की क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, Cathode Ray Oscilloscope को कवर करने वाले हैं। एसी और डीसी जो मेजरमेंट है उनकी क्लासेस हमने ऐप पर अपलोड कर दी हैं, तो जो स्टूडेंट्स हैं वो उन क्लासेस को देख सकते हैं। आपको Paid Course से जुड़ने के लिए क्या करना होगा, Google Play Store पर जाना होगा, डाउनलोड करना होगा हमारा Official App Maa Saraswati Classes, उसको सर्च कर सकते हैं। इस तरीके का लोगो आपको दिखेगा तो उस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आपको यहाँ पर अपने आप को रजिस्टर करना होगा, जिसमें आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपको प्रोवाइड करनी होगी। उसके बाद यहाँ पर आप स्टोर पर जाएंगे। स्टोर पर जाकर के यहाँ पर आपको ये DFCCIL Junior Executive S&T post के लिए ये कोर्स आपको दिखेगा, जिसे आप क्या कर सकते हैं, क्लिक करके वाई नाउ पर क्लिक करके उससे जुड़ सकते हैं। ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, तो यहाँ सब से भी आप सीधा ऐप पर पहुँच सकते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो लेक्चर में हम electronics measurement and instrumentation topics के अंतर्गत सब टॉपिक है Cathode Ray Oscilloscope, तो इसको हम कवर करने वाले हैं। उम्मीद है कि यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर पूछा जा सकता है, तो इस वीडियो लेक्चर को काफ़ी अच्छे तरीके से समझिएगा आप। सबसे पहले हम जानते हैं कि सी आर ओ, जिसको हम Cathode Ray Oscilloscope कहते हैं, वो आखिर है क्या। सी आर ओ एक बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला इंस्ट्रूमेंट होता है, जिसका उपयोग ज़्यादातर इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स जो सर्किट होते हैं उनकी क्वांटिटीज़ को मेज़र करने के लिए उपयोग किया जाता है। जैसे कि जो फिजिकल क्वांटिटीज़ होती हैं, जैसे कि वोल्टेज हो गया, करंट हो गया, टाइम हो गया, फ्रिक्वेंसी हो गई, फेज डिफरेंस हो गया। इसके अलावा इससे टेम्परेचर और प्रेशर को भी मेजर किया जाता है। तो इस तरीके से सी आर ओ का जो उपयोग है वो इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स सर्किट में इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज़ को मेज़र करने के लिए किया जाता है। और ये सीधे तौर पर इस तरीके से जो क्वांटिटीज़ होती हैं उनका मेज़रमेंट इनसे पता चलता है। ना केवल मेज़रमेंट पता चलता है, बल्कि हम इसकी जो फ्लोरोसेंट स्क्रीन होती है उस पर अपनी फिजिकल क्वांटिटीज़ को देख भी सकते हैं, एनालाइज भी कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर मान लीजिएगा हमें इससे एसी सर्किट, कोई एसी सर्किट है उसमें करंट फ्लो हो रही है, तो उसकी करंट को हमें मेज़र करना है। तो मेज़र करने के साथ-साथ इसकी सी आर ओ की जो सी आर टी स्क्रीन होती है उस पर हम अपनी एसी करंट को भी देख सकते हैं। ये बिल्कुल इस तरीके से आपकी जो करंट होती है उसकी साइनोसोडियल जो वेवफॉर्म होती है वो उसकी स्क्रीन पर एक्स वाई जो प्लॉटर होता है उस पर इस तरीके से बन जाती है। तो सी आर ओ के माध्यम से न केवल मेजरमेंट किया जा सकता है, बल्कि इसका ऑब्जर्वेशन और जो हमारा जो भी मेजरमेंट की जाने वाली क्वांटिटी है उसको हम एनालाइज भी कर सकते हैं। देखिए, सी आर ओ से हम वोल्टेज तो मेज़र करते ही हैं, साथ में करंट भी मेज़र करते हैं, टाइम हो गया, फ्रीक्वेंसी हो गई, फेज डिफरेंस हो गया। इसके साथ साथ और भी एक दो चीज़ें और होती हैं जिनको हम मेज़र कर सकते हैं। लेकिन जो सी आर ओ होता है जिस पर हम इनपुट सिग्नल देते हैं, तो मान लो लीजिए कि हमें इससे मेज़र करना है, क्या करंट मेज़र करना है, तो इसके इनपुट पर हम डायरेक्ट करंट को अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये जो ऑपरेट होता है वो वोल्टेज पर ऑपरेट होता है। करंट को हमें ट्रांसड्यूसर के माध्यम से वोल्टेज में कन्वर्ट करना होगा।
तो इस तरीके से हम इसमें इनपुट दे सकते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो सीआरओ होता है उस वो किस पर ऑपरेट होता है, तो सीआरओ जो होता है वो आपके वोल्टेज पर ऑपरेट होता है, क्योंकि जो करंट है या फिर जो विकृति है, एक्सेलरेशन है, प्रेशर है या और जो फिजिकल क्वांटिटीज हैं उनको हम ट्रांसड्यूसर के माध्यम से वोल्टेज में कन्वर्ट कर लेते हैं और फिर इस वोल्टेज को सीआरओ के वर्टिकल एम्पलीफायर, जहां से हम अपने इनपुट सिग्नल को प्रोवाइड करते हैं मेजरमेंट करने के लिए, उस पर अप्लाई करते हैं और फिर उसके माध्यम से पूरी प्रोसेस के बाद ये हमें इसका मेजरमेंट शो करता है। तो इस तरीके से इन क्वांटिटीज से संबंधित जो भी इवेंट होते हैं, उसके अंदर जो भी ऑपरेशंस होते हैं, उसको सीआरओ जो है वो अपनी डिस्प्ले जो स्क्रीन है, फ्लोरोसेंट स्क्रीन होती है, उस पर डिस्प्ले करता है। सीआरओ का जो उपयोग है वो वेव फॉर्म को फाइंड आउट करने में किया जाता है और जो इस तरीके से टाइम के अकॉर्डिंग चेंज हो रही है वैल्यू, जो फाइंड, जो आपकी क्वांटिटीज हैं वो चेंज हो रही हैं, उसकी रेंज को या फिर जो परिवर्तनशील राशियां होती हैं, चेंजेबल वैल्यूज होती हैं, उनको इसके माध्यम से ज्ञात किया जा सकता है। चेंजेबल वैल्यूज से मतलब होता है कि जैसे यही आप एक एग्जांपल ले लें, अगर एसी की जो वेवफॉर्म है उसको आप देखेंगे तो ये टाइम के अकॉर्डिंग चेंज हो रही है, ये स्टेबल नहीं है। इस तरीके से ये बिल्कुल भी स्टेबल नहीं है, ये चेंज हो रही है, पहले हाई हो रही है पॉजिटिव पर, फिर नेगेटिव पर हाई हो रही है, तो इस तरीके से ये चेंज हो रही है। तो यहाँ तक आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। पहली बात तो ये कि हमारा जो सीआरओ है वो बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स सर्किट में जो इसकी क्वांटिटीज़ होती हैं, जैसे कि करंट हो गया, वोल्टेज हो गया, टाइम हो गया, फ्रिक्वेंसी हो गया, फेज डिफरेंस हो गया, इसके अलावा ये प्रेशर, विकृति, एक्सेलरेशन और टेम्परेचर को भी मेजर कर सकता है। सीआरओ में जो भी हम वोल्टेज अप्लाई करते हैं, सॉरी सीआरओ में जो भी हम क्वांटिटीज़ को मेजर करते हैं उससे पहले हमें क्या करना होता है कि ट्रांसड्यूसर के माध्यम से इसको वोल्टेज में कन्वर्ट करना होता है, फिर वोल्टेज को हम सीआरओ में अप्लाई करते हैं, जिसके माध्यम से ये पूरी प्रोसेसिंग के बाद ये हमें इसकी फ्लोरोसेंट स्क्रीन पर जो हमारी सिग्नल है या जो भी हमारी क्वांटिटीज़ है उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट्स को शो करता है। सीआरओ जो है वो बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला एक डिस्प्ले टाइप का इंस्ट्रूमेंट होता है, जिसके माध्यम से ना केवल हम इसमें मेजरमेंट कर सकते हैं बल्कि अपनी जो फिजिकल क्वांटिटी है उसको ऑब्जर्व भी कर सकते हैं, उसके वेवफॉर्म को देख भी सकते हैं और उसकी वेवफॉर्म को देखने के साथ-साथ इसका एनालिसिस भी कर सकते हैं। जैसे बाकी के कोई हमारे पास इंस्ट्रूमेंट होते हैं, फॉर एग्जांपल एमीटर की ही बात कर लेते हैं, तो एमीटर से हम करंट को सिर्फ मेजर कर सकते हैं, उसकी जो कह सकते हैं कि उसका जो मैग्नीट्यूड होता है वो हमें सिर्फ पता हो सकता है, मैग्नीट्यूड ही हम उससे मेज़र कर सकते हैं कि ये करंट कितनी वैल्यू की है। जबकि सीआरओ से क्या कर सकते हैं कि इसके मेजरमेंट तो कर ही सकते हैं, उस करंट की जो वेवफॉर्म है, जो वेवफॉर्म बन रही है उस सिग्नल में, उसको भी हम देख सकते हैं, उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, उसके वेवफॉर्म को एनालाइज भी किया जा सकता है। सामान्यतः इसमें एक एक्स वाई प्लॉटर होता है। एक्स वाई प्लॉटर से मतलब होता है कि इस तरीके से एक्स और वाई एक्सिस से बना हुआ एक स्क्रीन होती है, जिसमें हमें इस तरीके से एक स्क्रीन के माध्यम से जो हम सिग्नल इसमें अप्लाई कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग मेजरमेंट के बाद रिजल्ट्स को हमें शो करके बताता है। तो ये एक एक्स वाई प्लॉटर होता है जो स्क्रीन पर विभिन्न चैनलों से प्रयुक्त होने वाले सिग्नल्स को डिस्प्ले करता है। सीआरओ में एक कैथोड रे ट्यूब होती है, अभी मैं आपको डायग्राम से सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करूंगा, जिसमें एक इलेक्ट्रॉन बीम लगी हुई होती है, हीटर लगा हुआ होता है जो कि इलेक्ट्रॉन बीम को जनरेट करता है, और ये हाई वेलोसिटी यानी बहुत ज़्यादा वेग से यहाँ पर एक्सेलरेट होती हैं, बहुत ज़्यादा वेग से इनको एक्सेलरेट किया जाता है। इसके बाद जो इलेक्ट्रॉन बीम है वो डिफ्लेक्ट होकर के फॉस्फोरस स्क्रीन पर इमेज बनाती है। इसके लिए इलेक्ट्रिकल सिग्नल वोल्टेज की ज़रूरत होती है, और कैथोड रे जो ट्यूब है उसकी जो इलेक्ट्रॉन गन होती है उसके अंदर जो हीटर का यूज़ किया जाता है इसमें कम यानी कि लो वोल्टेज सप्लाई की आवश्यकता होती है। आगे चल के आपको चीज़ें समझ में आएंगी कि जो हमारा सीआरओ होता है उसमें दो प्रकार की सप्लाई दी जाती है, एक लो वोल्टेज सप्लाई दी जाती है और एक हाई वोल्टेज सप्लाई दी जाती है। तो ये भी मैं आपको बताऊंगा कि लो वोल्टेज सप्लाई क्यों दी जाती है और किन किन सर्किट्स के लिए दी जाती है, क्योंकि ये चीज़ें भी एग्जाम में पूछी जाती हैं। ठीक है, सीआरओ में एक वर्टिकल एम्पलीफायर होता है जिस पर हम इनपुट को अप्लाई करते हैं, और ये वर्टिकल जो एम्पलीफायर है, जो हमारा सिग्नल डिस्प्ले होना है उसको ये एम्पलीफाई करता है। जैसे कि अगर ट्रांसड्यूसर ने, जैसे मान लीजिएगा हमने वोल्टेज को मेज़र किया, राइट, अब वो वोल्टेज की इतनी वहाँ पर स्ट्रेंथ नहीं थी कि वो सीधा-सीधा वहाँ पर डिस्प्ले पर जो प्रोसेसिंग हुई उसके बाद डिस्प्ले को शो कर पाया। तो यहाँ पर एक वर्टिकल एम्पलीफायर लगा जा, लगाया जाता है जो कि क्या करता है, इनपुट सिग्नल को एम्पलीफाई करता है। या फिर ट्रांसड्यूसर से जो हमारा सिग्नल आता है, जैसे मैंने आपको बताया कि मान लीजिएगा मुझे फेज डिफरेंस मेजर करना है। अब फेज डिफरेंस मेजर करने के लिए क्या करना होगा कि एक ट्रांसड्यूसर का यूज़ करना होगा जो कि फेज डिफरेंस को वोल्टेज में कन्वर्ट करे। फिर जब ये वोल्टेज में बन जाएगा, चूंकि जो हमारा सीआरओ होता है वो डायरेक्ट उस क्वांटिटी को नहीं लेता है, इनपुट नहीं कर पाता, वो क्या करता है, वोल्टेज को इनपुट लेता है, वोल्टेज के रिस्पेक्ट में जो हमारी क्वांटिटी है उसको लेता है। तो मान लीजिएगा फेज डिफरेंस लिया, तो फेज डिफरेंस के लिए हमें इसको ट्रांसड्यूसर के माध्यम से क्या करना होगा, चेंज करना होगा वोल्टेज में, और फिर वोल्टेज को हम अपने सीआरओ के वर्टिकल एम्पलीफायर पर अप्लाई करते हैं। वर्टिकल एम्पलीफायर का काम ये है कि ये सिग्नल को एम्पलीफाई कर देता है, और ये वर्टिकल जो वर्टिकल एम्पलीफायर होता है उसके अंदर जो सिग्नल है कुछ पार्ट को ये ट्रिगर सर्किट में देता है। अभी आपको डायग्राम में ये चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। जो ट्रिगर सर्किट होता है वो क्या करता है कि वो सिग्नल के साइकिल के अकॉर्डिंग जो पॉइंट होते हैं उनकी पल्स को जनरेट करता है। जैसे कि यहाँ पर मान लीजिएगा हमारी एक साइकिल है कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पर अब इसको शो होना है, सीआरटी की स्क्रीन पर शो होना है। अब इस पॉइंट पर क्या होगा, इस वाले पॉइंट पर, इस वाले पॉइंट पर इस स्ट्रेंथ की एक पल्स जनरेट होगी और ये पल्स क्या है, स्वीप जनरेटर में जाएगी। स्वीप जनरेटर में जाकर के ये क्या कर देगी कि वहां पर एक साटूथ वेवफॉर्म को जनरेट करेगी और जो साटूथ वेवफॉर्म स्वीप जनरेटर के द्वारा जनरेट किया गया है ये कहां पर जाएगा, ये आपके हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट पर जाएगा, वो भी कैसा, एम्पलीफाई होकर के। जिसके बाद ये जो पल्स यहाँ पर आपकी यहाँ पर जनरेट हुई थी, इसके माध्यम से जो हमारी साटूथ वेव जनरेट हुई थी, फिर ये क्या करेगा, उसके मैग्नीट्यूड के अकॉर्डिंग स्क्रीन पर इस तरीके की आकृति को बनाने लगता है धीरे धीरे। पहले इस पॉइंट पर होगा, फिर इस पॉइंट पर होगा, फिर इस पॉइंट पर होगा, फिर इस पॉइंट पर। तो इस तरीके से ये पल्स धीरे धीरे जनरेट होती रहती है और ये पल्स जनरेट होकर के कहाँ पर जाती है, हमारे स्वीप जनरेटर में जाती है, जहाँ पर साटूथ वेवफॉर्म जनरेट होती है और साटूथ वेवफॉर्म को जो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर लगाया हुआ है वो उसको एम्पलीफाई कर देता है, ठीक है। चलो मैं आपको यहाँ पर डायग्राम के माध्यम से सारी चीज़ों को समझाता हूँ। ये आप देख पा रहे हैं, ये हमारे सी आर ओ का डायग्राम होता है। सी आर ओ के डायग्राम में इतने पार्ट को सी आर टी कहा जाता है। कितने पार्ट को? इतने पार्ट को। यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, ये जो हिस्सा है इसको सी आर टी कहा जाता है। इसको सी आर टी यानी कि कैथोड रे ट्यूब कहा जाता है। एक क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, इसको चाहें तो आप नोट भी कर लें या इसको ध्यान में रखें कि जो सी आर टी की स्क्रीन होती है उस पर हम किस प्रकार के पदार्थ का लेपन करते हैं, यानी कि कौन से पदार्थ को यहाँ पर यूज़ किया जाता है उसकी स्क्रीन को लेप करने के लिए। तो इसमें यूज़ किया जाता है फॉस्फोरस का, ठीक है। बहुत बार ये चीज़ें एग्जाम में आई हैं तो इसको ध्यान रखें कि इसकी स्क्रीन पर फॉस्फोरस का यूज़ किया जाता है, राइट। अब यहाँ पर इतना पार्ट क्या कहा गया, सी आर टी कहा गया। बाकी ये हमारा वर्टिकल एम्पलीफायर है, या यहाँ पर डिले लाइन है, यहाँ पर ट्रिगर सर्किट होता है, ये टाइम बेस्ड जनरेटर होता है, यहाँ पर ये हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर होता है। ये इसकी जो प्लेट आप देख रहे हैं, दो प्रकार की प्लेट है, ये होती है वर्टिकल प्लेट और यहाँ पर इसको कहा जाता है हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट। ये वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट है और ये हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट होती है।
यहाँ पर अब चीज़ों को समझ लेते हैं। ये तो आप सर्किट में जो जो भी एलिमेंट यूज़ किए गए हैं उनको आप समझ गए कि कौन सी क्या चीज़ होती है। ये जो आप देख पा रहे हैं ना, इसको कहा जाता है इलेक्ट्रॉन गन। इलेक्ट्रॉन गन इसको कहा जाता है। ये जो इलेक्ट्रॉन गन होता है इसके अंदर एक हीटर लगा हुआ होता है जो को जो कि क्या करता है, इलेक्ट्रॉन बीम को जनरेट करता है। यहाँ से इलेक्ट्रॉन की बीम जनरेट होती है जो आगे हाई स्पीड से, जो हाई वेलोसिटी से यहाँ पर एक्सेलरेट होती है। तो क्या होता है कि जब ये हाई वेलोसिटी से एक्सेलरेट हो रही होती है तो ये हो सकता है कि यहाँ वहाँ फैल जाए, इस तरीके से फैल भी सकती है। तो इसको फैलने ना पाए, इसको एक ही लाइन में फोकस किया जाए, इसके लिए यहाँ पर फोकसिंग एनोड का यूज़ किया जाता है। ये आप देख रहे हैं ना, ये एनोड लगे हुए हैं, ये फोकसिंग एनोड है जो कि क्या कर रहे हैं, जो इलेक्ट्रॉन बीम यहाँ पर जनरेट हो रही है इसको बिल्कुल फोकस रखते हैं कि यहाँ वहाँ ये फैल ना फैलने ना पाए, बल्कि यहाँ पर फोकस होकर के सीधे सीधे निकले। मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि जो ये हमारी इलेक्ट्रॉन बीम होती है ये किस प्रकार की पावर सप्लाई से जुड़ी हुई होती है। इन चीज़ों को अच्छे तरीके से नोट करते जाइएगा कि कौन-कौन सा सर्किट हमारी किस प्रकार की पावर सप्लाई से जुड़ा हुआ होता है, राइट। तो जो इलेक्ट्रॉन बीम जुड़ी हुई होती है वो लो पावर सप्लाई से जुड़ी हुई होती है। ये किससे जुड़ी हुई होती है? लो पावर सप्लाई से जुड़ी हुई होती है। क्योंकि इसमें दो प्रकार की पावर सप्लाई है, एक हाई पावर सप्लाई और एक लो पावर सप्लाई। आगे चल करके आपको सब चीज़ें पता हो जाएंगी कि कौन सा सर्किट किससे जुड़ा हुआ होता है। तो ये इलेक्ट्रॉन बीम हो गई। इसके बाद यहाँ पर ये समझ में आ गया आपको कि इलेक्ट्रॉन बीम का क्या काम है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन बीम का काम है यहाँ पर जो हमारे इलेक्ट्रॉन बीम है उसको जनरेट करने के लिए इसमें हीटर यूज़ किया जाता है जो कि इलेक्ट्रॉन बीम को जनरेट करता है। फिर इसमें फोकसिंग एनोड है, इनका काम भी आपको समझ में आ गया कि इनका काम क्या होता है कि जो हमारे फोकसिंग एनोड है, इलेक्ट्रॉन बीम जो जनरेट हुई है वो यहाँ वहाँ फैलने ना पाए, इसको एक ही जगह एक लाइन में फोकस किया जाए, इसके लिए फोकसिंग एनोड का उपयोग किया जाता है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। आइए अब बाकी के पार्ट्स को यहाँ पर हम समझते हैं एक एक करके सब चीज़ों को कि जो वर्टिकल एम्पलीफायर था इसका क्या यूज था। वर्टिकल एम्पलीफायर, एम्पलीफायर के बारे में आपको पता होगा, एम्पलीफायर करता क्या है, सिग्नल को एम्पलीफाई करता है। तो हम जब भी कोई चीज़ मेजर करते हैं तो वो अपने इनपुट को हम सबसे पहले वर्टिकल एम्पलीफायर में ही इनपुट देते हैं। वर्टिकल एम्पलीफायर जो है वो एक यहाँ पर सिग्नल को एम्पलीट्यूड, एम्पलीफाई कर देता है और आगे की ओर ये प्रोसेस कर देता है। ये आगे की ओर प्रोसेस होता है जिसका कुछ हिस्सा जो होता है वो कहाँ पर चला जाता है, वो यहाँ पर ट्रिगर सर्किट में आ जाता है, राइट। फिर इसके बाद ये ट्रिगर सर्किट जो होता है वो हर पॉइंट के अकॉर्डिंग जो हमारा यहाँ पर इनपुट सिग्नल था उसके हर पॉइंट के अकॉर्डिंग ट्रिगर को जनरेट यानी कि पल्स को जनरेट करता है। पल्स जनरेट होती है जो कि टाइम बेस्ड जनरेटर में जाती है और ये टाइम बेस्ड जनरेटर है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर सिग्नल को जनरेट करके हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर में देता है। हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर क्या करता है कि यहाँ पर ये हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर जो टाइम बेस्ड जनरेटर के अंतर्गत जो सिग्नल आया है उसकी स्ट्रेंथ को एम्पलीफाई करता है और फिर ये जो हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट है उस पर ये अप्लाई कर देता है। आइए यहाँ पर हम एक एक करके सभी पॉइंट्स को समझते हैं। सबसे पहले इसकी सीआरओ की पावर सप्लाई को जानते हैं। जैसे कि हमने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि सीआरओ में जो पावर सप्लाई यूज़ की जाती है वो दो टाइप की पावर सप्लाई होती है। एक होती है हमारी लो पावर सप्लाई और एक होती है हाई पावर सप्लाई। तो सीआरओ में जो ट्यूब होती है उसके एनोड, फोकसिंग एनोड जो होते हैं वो, उसकी जो वॉल्व होती है वो, और कैथोड रे ट्यूब की जो प्लेट्स होती हैं और ट्यूब के इलेक्ट्रॉनों को जो एक्सेलरेट और फोकस करने के लिए यहाँ पर जो वोल्टेज पावर सप्लाई का यूज़ किया जाता है वो हाई वोल्टेज का यूज़ किया जाता है। हाई वोल्टेज समझ लीजिएगा फिर से कहाँ कहाँ पर यूज़ करते हैं। हाई वोल्टेज का यूज़ किया जाता है इलेक्ट यहाँ पर जो एनोड है आपके फोकसिंग एनोड है वहाँ पर, इसमें जो वॉल्व है वहाँ पर, और जो हमारी सी आर टी जो कैथोड रे ट्यूब होती है वहाँ पर उसकी प्लेट्स जो लगी हुई होती हैं उन पर, और ट्यूब के इलेक्ट्रोडों को एक्सेलरेट और फोकस कराने के लिए जो एनोड, जो आपके फोकसिंग एनोड होते हैं वहाँ तक हाई पावर जो सप्लाई है उसका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा ट्यूब का जो फिलामेंट है उसके ऑपरेशन और बाकी के जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होते हैं उनके लिए लो पावर सप्लाई का यूज़ किया जाता है। ट्यूब के फिलामेंट से मतलब हुआ कि जो इलेक्ट्रॉन बीम है उसमें, और इसके अलावा जो बाकी के सर्किट होते हैं जो हमारे यहाँ पर एम्पलीफायर होते हैं, डिले लाइन हो गई, ट्रिगर सर्किट हो गया, टाइम बेस्ड जनरेटर हो गया वहाँ पर, और हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर हो गया, वहाँ पर आपकी लो पावर सप्लाई यूज़ की जाती है। फिर से समझ लीजिएगा इस पॉइंट को कि लो पावर सप्लाई कहाँ कहाँ पर यूज़ की जाती है। इसकी इलेक्ट्रॉन बीम में जनरेट करते टाइम हीटर में लो पावर सप्लाई की बात कर रहे हैं हम। इसके अलावा ट्रिगर सर्किट में, वर्टिकल एम्पलीफायर में लो पावर सप्लाई यूज़ की जाती है, डिले लाइन में लो पावर सप्लाई यूज़ की जाती है, टाइम बेस्ड जनरेटर में लो पावर सप्लाई यूज़ की जाती है, हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर में भी लो पावर सप्लाई यूज़ की जाती है। तो इतनी चीज़ों में लो पावर सप्लाई का यूज़ किया जाता है। अब हाई पावर सप्लाई कहाँ पर यूज़ की जाती है, तो ये जो आपके यहाँ पर फोकसिंग एनोड होते हैं यहाँ पर हाई पावर सप्लाई यूज़ की जाती है। इसके अलावा जो यहाँ पर ये वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट है और हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट है, इनमें हम हाई पावर सप्लाई का यूज़ करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो आपके एनोड होते हैं उनमें हाई पावर सप्लाई, और जो आपकी जो सी आर टी ट्यूब होती है जहाँ पर ये fluorescent screen X Y plotter बनता है वहाँ पर भी हाई पावर सप्लाई का यूज़ किया जाता है। तो इन पॉइंट्स को अच्छे तरीके से समझते जाइएगा, इनको याद करते जाइएगा, हो सकता है ये चीज़ें एग्जाम में पूछ ली जाएं।
इसके बाद अब सेकंड पार्ट होता है, यानी कि इसका जो हिस्सा होता है वो है हमारा वर्टिकल एम्पलीफायर। वर्टिकल एम्पलीफायर ये है रहा यहाँ पर, इसका क्या काम है इसको हम डिटेल में जानते हैं। ये है हमारा वर्टिकल एम्पलीफायर। तो सी आर ओ में जो भी हमें सिग्नल्स को मेजर करना होता है उसे इनपुट करते हैं हम सबसे पहले अपने वर्टिकल एम्पलीफायर में। वर्टिकल एम्पलीफायर का है एक प्रकार का एम्पलीफायर है जो कि गेन, जितना गेन हमें उस सिग्नल में देना है उसके अकॉर्डिंग अटेन्यूएटर को उसमें सेट कर दिया जाता है। जो उसमें अटेन्यूएटर लगा हुआ है, जैसे हमारा सप्लाई जो सिग्नल आया उसकी स्ट्रेंथ कम रही, स्ट्रेंथ कम करने के लिए एम्पलीफायर का यूज हुआ ताकि वो उसके गेन को बढ़ा दे। अब गेन को बढ़ाने के लिए ऐसा थोड़ी ना है कि कुछ भी हम गेन बढ़ा दें, तो उसके इनपुट पर एक अटेन्यूएटर लगा हुआ होता है जो हमें ये पता चलता है उससे कि इसकी जो, जो इसकी स्केल पर जो चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं, जितनी हमें ज़रूरत है उसके अनुसार हम अटेन्यूएटर सेट करते हैं। इस पर सामान्यतः एक वोल्ट डिवीजन जो होता है वो शो होता है और इसमें वर्टिकल एम्पलीफायर द्वारा जो भी हमारा अज्ञात सिग्नल है, अज्ञात से मतलब कि जो हम इनपुट सिग्नल को मेजर करना चाहते हैं उसको क्या करता है, उसके एम्पलीट्यूड को जितनी मेजरमेंट के लिए आवश्यक है उस लेवल तक उसके एम्पलीट्यूड को बढ़ा देता है, जिससे कि जो हमारा फ्लोरोसेंट स्क्रीन है उस पर जो हमारी वेवफॉर्म है उसको हम ठीक तरीके से देख सकें। ठीक है, और जो वर्टिकल एम्पलीफायर का एक जो पार्ट होता है उसको हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर की तरह भेजा जाता है, और हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर पर भेजने से पहले हम यहाँ पर यूज़ करते हैं ट्रिगर सर्किट का। फिर उसके बाद टाइम बेस्ड जनरेटर होता है जिसको स्वीप जनरेटर भी कहते हैं, जो कि साटूथ वेव को जनरेट करता है। फिर साटूथ वेव के माध्यम से हम हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर पर देते हैं। समझ गए इस पॉइंट को। इसके बाद नेक्स्ट जो इसका पार्ट होता है वो होती है delay line. Delay line vertical जो डिफ्लेक्टिंग प्लेट यूज की गई हैं उन पर इनपुट होने वाली वेवफॉर्म को स्लो डाउन करने के लिए उपयोग की जाती हैं, जिसको ट्रिगर और टाइम बेस्ड जनरेटर के माध्यम से बीप जो बीम है, इलेक्ट्रॉन बीम, उसको स्वीप करना स्टार्ट कर देते हैं। डिले लाइन सर्किट जो होता है वो वर्टिकल डिफ्लेक्शन चैनल के कुल डिले को प्रदर्शित करता है, जो कि लगभग 0.25 माइक्रो सेकेंड होता है। डिले लाइन अगर ना हो जिसे हम अगर डिले लाइन सर्किट का इसमें यूज़ ना करें तो क्या होगा कि vertical input signal horizontal sweep के स्टार्ट हुए बिना ही सीआरओ तक पहुंच जाएगा और फिर वहां पर क्या होगा कि हमारी जो वेवफॉर्म है वो जनरेट होकर के शो नहीं होगी। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर डिले लाइन का क्या काम है कि जो डिफ्लेक्टिंग वर्टिकल डिफ्लेक्टिंग प्लेट है उस पर जो हम इनपुट दे रहे हैं या इनपुट जो आ रहा है उसकी वेवफॉर्म को स्लो डाउन करना, उसके टाइम को सिंक्रोनाइज करना, जिसकी वजह से जो हमारी सिग्नल है वो हॉरिजॉन्टल स्वीप के स्टार्ट होते ही वहाँ पर पहुँचे और सीआरओ तक पहुँच करके सिग्नल को क्या कर पाए, इस तरीके से शो कर पाए। यहाँ हम डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पर यूज़ की गई है ये डिले लाइन। इसका कनेक्शन किससे है, तो वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट के साथ इनका कनेक्शन है। एक बार फिर से समझ लीजिएगा कि यहाँ पर जो वर्टिकल एम्पलीफायर है इसके कुछ पार्ट को डिले लाइन पर दिया जाता है और कुछ पार्ट को टाइम सर्किट पर, सॉरी ट्रिगर सर्किट पर दिया जाता है। इसके डिले लाइन पर देने का मतलब ये है कि ये इसको क्या करता है, सिंक्रोनाइज करता है कि ये सिग्नल जो आपका यहाँ से ट्रिगर सर्किट के माध्यम से जब पल्स जनरेट की गई, फिर टाइम बेस्ड जनरेटर के माध्यम से जो साटूथ वेव जनरेट की गई, उस साटूथ वेव को हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर ने यहाँ पर हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट पर दिया। तो ये पूरे प्रोसेस को होने तक, इस प्रोसेस को सिंक्रोनाइज करने तक, इस डिले लाइन के माध्यम से जो यहाँ पर हमारा सिग्नल आ रहा था इसको ये क्या करती है, डिले करके रखती है, ताकि ऐसा ना हो कि अगर मान लीजिएगा हम इस डिले लाइन का यूज़ नहीं करते तो जो हमारा वर्टिकल एम्पलीफायर है इसका कुछ पार्ट हमें वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट पर देना होगा और कुछ पार्ट को यहाँ पर इस हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर के माध्यम से बाकी के सर्किट्स को यूज़ करके हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट पर देना होगा। जब डिले लाइन ही नहीं होगी तो क्या होगा कि ये प्रोसेस जब तक कंप्लीट होगी, ये जब पल्स जनरेट करेगा, यहाँ पर साटूथ वेव जनरेट हो गई, यहाँ पर ये इसको एम्पलीट्यूड करेगा, इसके एम्पलीट्यूड को बढ़ाएगा यानी कि एम्पलीफाई करेगा, उससे पहले ही ये इसका कुछ पार्ट वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट पर पहुंच चुका होगा और फिर जो हमारी सर्किट के माध्यम से जो हमें वेवफॉर्म बननी थी वो यहाँ पर वेवफॉर्म नहीं बन पाएगी। तो डिले लाइन का काम आपको समझ गया आ गया होगा कि ये इनपुट सिग्नल के उस पार्ट को डिले करके रखता है जो हमारा वर्टिकल एम्पलीफायर दे रहा होता है। समझ गए इस बात को? तो डिले लाइन क्या है, ये हमारी सिग्नल्स को डिले करने के लिए यूज़ की जाती है, जो कि इसका जो डिले लाइन का टाइम पीरियड होता है ये point two five, sorry, point two five micro second तक की डिले प्रोवाइड करता है। इसके बाद अगला सर्किट है हमारा ट्रिगर सर्किट। ट्रिगर सर्किट जो होता है वो इनपुट की वेवफॉर्म को सैंपल फीड करने के लिए यूज़ किया जाता है। जो इनपुट वेवफॉर्म के सेलेक्टेड पॉइंट होते हैं उन पॉइंट्स के आधार पर ये ट्रिगर पल्स को जनरेट करता है। तो यहाँ पर आप फिर से इसको चीज़ को समझ लीजिएगा कि ये वेव फॉर्म इस तरीके से बननी है। तो इसके बहुत छोटे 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 इस तरीके से अनंत पॉइंट होंगे। अनंत पॉइंट होने का मतलब कि बहुत छोटे छोटे पॉइंट होंगे। तो ये हर एक पॉइंट पर इस तरीके की एक पल्स को जनरेट कर देता है और ये पल्स जब जनरेट होती है तो ये पल्स टाइम बेस्ड जनरेटर में जाती है और टाइम बेस्ड जनरेटर को स्टार्ट करके उससे स्वीप जो साटूथ वेवफॉर्म है उसको जनरेट कर देती है। तो ट्रिगर आपको सर्किट समझ में आ गया होगा कि जो भी हम मेजर करने वाली अपनी क्वांटिटी होती है उस क्वांटिटी के सैंपल को फीड इसमें कर दिया जाता है और ये उस इनपुट वेवफॉर्म के जो सिलेक्टेड पॉइंट हैं उन सिलेक्टेड पॉइंट को ट्रिगर करता है और यहाँ से एक पल्स को जनरेट कर देता है और ये पल्स हमारी टाइम बेस्ड जनरेटर में पहुंच जाती है। यहाँ पर अगला पार्ट होता है टाइम बेस्ड जनरेटर। डायग्राम में एक बार फिर से इसको देख लीजिएगा कि यहाँ पर बना हुआ था हमारा क्या, ये ट्रिगर सर्किट, राइट। यहाँ से फिर था टाइम बेस्ड जनरेटर, जो कि ट्रिगर सर्किट से जो भी इसने पल्स को जनरेट किया वो हमने अप्लाई की अपने टाइम बेस्ड जनरेटर पर। तो टाइम बेस्ड जनरेटर का काम क्या है, ये साटूथ वेवफॉर्म को जनरेट करता है। तो इन पॉइंट्स को ध्यान रखना, टाइम बेस्ड जनरेटर किस तरीके की वेवफॉर्म को जनरेट करता है, तो ये साटूथ वेवफॉर्म को जनरेट करता है। सीआरटी में जो हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट या वोल्टेज होती है उसकी तरह इसका उपयोग किया जाता है और इस वोल्टेज के पॉजिटिव पार्ट टाइम डिवीजन और नेगेटिव पार्ट जो है वो टाइम सेंटीमीटर को कंट्रोल करता है। ये साटूथ वोल्टेज होता है। हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर में इसको फीड कर दिया जाता है। टेस्टिंग सिग्नल के जो उसकी जो प्रदर्शन है या उसको जो हमें शो करना है उसको इस तरीके से एक्स वाई जो डिफ्लेक्शन है या फिर एक्स डिफ्लेक्शन जो प्लेट होती है उस पर एक सिग्नल की आवश्यकता होती है। इस सिग्नल को टाइम बेस्ड सिग्नल और इसके द्वारा उत्पन्न होने वाले सर्किट को टाइम बेस्ड सर्किट कहा जाता है। तो ये आपको चीज़ समझ में आ गई कि टाइम बेस्ड जनरेटर का काम क्या है, ये साटूथ वेवफॉर्म को जनरेट करता है और इसके द्वारा जो साटूथ वेवफॉर्म जनरेट की हुई होती है वो अप्लाई करनी होती है हमें कहाँ पर, वो अप्लाई करनी होती है हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट पर। लेकिन हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट पर अप्लाई करने से पहले एक हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर का यूज़ किया जाता है जो इसको क्या करता है, इसके द्वारा जो आउटपुट सिग्नल मिला है उसके एम्पलीट्यूड को जो एम्पलीफाई है जितनी आवश्यकता होती है, गेन जितना हमें प्राप्त करना होता है उसको ये एम्पलीफाई करके हॉरिजॉन्टल प्लेट पर इस तरीके से अप्लाई किया जाता है। तो इस तरीके से टाइम बेस्ड जनरेटर के बाद अगला जो हमारा पार्ट होता है वो होता है हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर। हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर और वर्टि जो हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर है उसमें क्या है, वर्टिकल एम्पलीफायर से आने वाला जो सिग्नल है उसको ट्रिगर्ड स्वीप जनरेट करने के लिए उपयोग किया जाता है। यहाँ पर आपने देखा था कि हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर में क्या हो रहा था कि वर्टिकल सिग्नल का जो हमने इनपुट दिया उससे जो सिग्नल मिला उसका हिस्सा यहाँ पर आया और यहाँ से होते होते ये हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर तक आ गया। तो ये हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर ये वर्टिकल एम्पलीफायर से आने वाले जो सिग्नल है उसके ट्रिगर्ड सिग्नल को स्वीप जनरेट करने के लिए उपयोग किया जाता है। इस सिग्नल की फ्री रनिंग के लिए किसी भी प्रकार की ट्रिगरिंग की जरूरत नहीं होती है। हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर में टाइम बेस्ड जनरेटर का साटूथ वोल्टेज फीड किया जाता है। जो sawtooth voltage time based generator के द्वारा जनरेट किया गया था उसको हम अपने हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर में फीड कर देते हैं। इस एम्पलीफायर में फेज इन्वर्टर भी शामिल होता है। क्या शामिल होता है? फेज इन्वर्टर भी शामिल होता है, जो दो क्रमागत आउटपुट वेवफॉर्म को जनरेट करता है, जिसमें से पॉजिटिव साटूथ वेवफॉर्म जो हमारी यहाँ पर दाईं हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्टिंग प्लेट है और ऋणात्मक जो साटूथ वेवफॉर्म है वो हमारी लेफ्ट हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्टिंग जो प्लेट है उस पर यूज़ की जाती है। तो यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान रखना, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर में एक फेज इन्वर्टर होता है और इसमें जो पॉजिटिव वाली जो साटूथ वेवफॉर्म है वो कहाँ पर किस, देखिए डिफ्लेक्शन जो प्लेट है वो दो प्रकार की है। यहाँ पर आप देख रहे हैं हॉरिजॉन्टल जो डिफ्लेक्शन प्लेट है वो आपको यहाँ पर दिख रही होगी, कुछ इस तरीके से लगी हुई होती है, हॉरिजॉन्टली लगी हुई होती है। हॉरिजॉन्टली का मतलब कुछ इस तरीके से, वर्टिकल का मतलब क्या होता है कि लेटी हुई। यहाँ पर वो थ्री डी आपको डायग्राम नहीं दिख पाएगा, तो इस तरीके से समझ लीजिएगा कि वर्टिकल कैसा है, यहाँ पर लेटी हुई, और हॉरिजॉन्टल कैसी है इस तरीके से। तो ये हॉरिजॉन्टल जो हमने बनाया है इसमें जो पॉजिटिव वाला आया, पॉजिटिव वाला जो साटूथ वेव आया वो कहाँ पर राइट जो हॉरिजॉन्टल प्लेट है उस पर अप्लाई हुआ, और नेगेटिव वाला जो साटूथ वेव आया वो कहाँ पर अप्लाई हुआ, वो यहाँ पर इसकी जो लेफ्ट साइड वाली जो हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट है उस पर इसको अप्लाई किया गया। तो इस वोल्टेज के कारण ही सीआरटी के अक्रॉस इलेक्ट्रॉन बीम जो है वो स्वेप्ट हो पाती है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई कि हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर का काम क्या है। हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर का बस बेसिक सा इतना सा काम है कि time based generator sweep generator के माध्यम से जो साटूथ वेव जनरेट हुई है, जो हमें अपने हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट तक पहुंचानी है, उसके गेन को बढ़ा देता है, ताकि जो हमारी वेवफॉर्म बन रही है हमारे सीआरटी में वो आवश्यक वेवफॉर्म वहाँ पर बन सके। इसमें एक फेज इन्वर्टर शामिल किया जाता है। इसके साथ साथ इसमें जो हम इनपुट देते हैं वो कहाँ से देते हैं, अपने जो टाइम बेस्ड जनरेटर था उसके आउटपुट को ही इस पर इनपुट किया जाता है। इसमें जो वेवफॉर्म जनरेट होती है, साटूथ वेवफॉर्म जनरेट होती है, उसका जो पॉजिटिव वाला पार्ट होता है वो राइट साइड वाली हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट पर अप्लाई किया जाता है, और जो हमारी नेगेटिव साटूथ वेवफॉर्म होती है उसको लेफ्ट वाली हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट पर अप्लाई किया जाता है। इसके बाद अगला जो पार्ट होता है उसको सी आर ओ कहा जाता है, यानी कि सी सॉरी सी आर टी कहा जाता है, कैथोड रे ट्यूब। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अब तक किन किन चीज़ों को डिस्कस कर लिया है। हमने अपने वर्टिकल एम्पलीफायर को डिस्कस कर लिया, डिले लाइन को डिस्कस कर लिया, ट्रिगर सर्किट को डिस्कस कर लिया, टाइम बेस्ड जनरेटर को भी और हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर को भी। इसके साथ साथ जो हम यहाँ पर दो प्रकार की सप्लाई दे रहे थे उनको भी हम ने यहाँ पर समझ लिया कि जो हमारी हाई वोल्टेज की सप्लाई होती है उसको सीआरटी में अप्लाई किया जाता है, लो वोल्टेज की सप्लाई होती है उसको बाकी के सर्किट्स में यूज़ किया जाता है। बाकी जो लो वोल्टेज की सप्लाई होती है वो सीआरटी के इलेक्ट्रॉन गन में भी लो वोल्टेज ही दी जाती है। अब हम यहाँ पर जानते हैं अपने सीआरटी के बारे में। तो सीआरटी में क्या होता है कि कैथोड रे ट्यूब जो होती है वो सीआरओ के इसको हार्ट कहा जाता है, यानी कि ये इसका हृदय होता है, मेन पार्ट होता है ये। सीआरओ का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा होती है सीआरटी। इसकी स्क्रीन पर सिग्नल अंतिम रूप से डिस्प्ले होता है और ये कैथोड रे ट्यूब इस गुण पर निर्भर करता है कि पर्दे के पीछे जो यहाँ पर फ्लोरोसेंट स्क्रीन है वो इसके स्पॉट को जनरेट करती है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर नोट कर लीजिएगा कि सी आर टी यानी कि सी आर टी जो हमारी ट्यूब है उस पर किस प्रकार के पदार्थ को लेपित किया जाता है, तो वो मैं पहले भी बता चुका हूँ, फॉस्फोरस का यूज़ किया जाता है इसकी स्क्रीन को लेप करने के लिए। समझ गए इतनी बात। इसी को एक्स वाई प्लॉटर भी कहते हैं, यानी कि सी आर टी जो पूरी ट्यूब है बस जो उसकी स्क्रीन होती है उसको एक्स वाई प्लॉटर भी कहा जाता है, जहां पर हमारे जो मेजरमेंट के बाद जो सिग्नल वेवफॉर्म बन रहा है उसको वहां पर दर्शाया जाता है। अब जानते हैं हम अपने सीआरओ के एप्लीकेशंस के बारे में। एप्लीकेशंस ऑफ सीआरओ, सीआरओ के अनुप्रयोग कहाँ कहाँ पर किए जाते हैं, कहाँ कहाँ पर सीआरओ का यूज़ किया जाता है। जो भी पॉइंट यहाँ पर बता रहे हैं वो एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इन पॉइंट्स को बहुत अच्छे से समझते जाइएगा। सबसे पहला है कि इसके द्वारा एसी वोल्टेज और करंट के साथ साथ डीसी वोल्टेज और करंट को भी मेजर किया जा सकता है। हम सीआरओ के माध्यम से एसी वोल्टेज यानी कि एसी क्वांटिटी के साथ साथ डीसी क्वांटिटी को भी मेजर कर सकते हैं। ये वोल्टेज के पीक टू पीक, आरएमएस और ड्यूटी साइकिल जैसे पैरामीटर्स को भी इसके माध्यम से ज्ञात किया जा सकता है। यानी कि इसकी पीक टू पीक वैल्यू हमें पता करनी है, आरएमएस वैल्यू पता करनी है, ड्यूटी साइकिल्स पता करनी है, तो इन पैरामीटर्स को भी हम सीआरओ के माध्यम से फाइंड आउट कर पाते हैं। लेबोरेटरीज में जो सीआरओ है उसके द्वारा सिग्नल के frequency, time period, phase difference जैसे जो रिलेशंस होते हैं उनको हम सीआरओ के माध्यम से ज्ञात कर सकते हैं। इसके द्वारा जो पीरियोडिक सिग्नल होता है, पीरियोडिक सिग्नल जो टाइम के अकॉर्डिंग चेंज हो रहा है, उसके साथ साथ नॉन पीरियोडिक सिग्नल का भी अध्ययन किया जा सकता है। तो समझ लेना इस बात को कि सीआरओ जो हमारे पीरियोडिक सिग्नल के साथ साथ नॉन पीरियोडिक सिग्नल्स की जो वेवफॉर्म होती, सॉरी नॉन पीरियोडिक सिग्नल जो होता है उसको भी मेज़र करने के लिए, उसको एनालाइज करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। रेडार कम्युनिकेशन के ऑब्जेक्ट में जो इसका जो वेवफॉर्म जनरेट हो रहा है उसको देखने के लिए भी सीआरओ उपयोगी होता है। ये रेडियो अनुप्रयोगों में चैनलों की सहायता से सिग्नल को मेजर और ट्रेस करता है। ये फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन जैसे एफएम रिसीवर के सामंजस्य के लिए भी प्रभावी मार्ग उपलब्ध कराता है।
इसके अलावा जो मेडिकल एप्लीकेशंस होते हैं यानी कि मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनमें भी कार्डियोग्राफ को डिस्प्ले करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि जो मानव हृदय है उसके जब कार्डियोग्राफ लिया जाता है तो कुछ इस तरीके से एक लाइन वगैरह चल रही होती है। तो ये जो शो करते हैं इनको हम सीआरओ के माध्यम से ही शो कर रहे होते हैं। वहाँ पर सीआरओ ही लगा हुआ होता है जो कि मानव हृदय के डाई ऑर्गेनेसिस के प्रयोग के लिए उपयोग किया जाता है। यानी कि कार्डियोलॉजिस्ट जो यूज़ करते हैं हृदय की जो पल्स है उसको दर्शाने के लिए तो सीआरओ का यूज किया जाता है। इसके अलावा B H curve, B H curve क्या होता है? बी एच कर्व होता है जो हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी हो गई और मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ हो गई, उसको शो करने के लिए यहाँ पर बी एच कर्व का यूज किया जाता है। समझ गए? तो इस तरीके से इसके द्वारा B H curve, PV curve, PV curve का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर प्रेशर और प्रेशर के साथ साथ वॉल्यूम, तो पीवी कर्व और इसके अलावा यहाँ पर एक्स वाई कर्व, इनके माध्यम से इनको ऑब्जर्व करने के लिए भी इनका यूज किया जाता है। ट्रांसमिटिंग एंटीना के द्वारा जनरेट हुए रेडिएशन पैटर्न्स को ऑब्जर्व करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। जो हमारे ट्रांसमिटिंग एंटीना होते हैं उनके द्वारा जो रेडिएशन पैटर्न जनरेट किया जाता है, रेडिएशन पैटर्न आपने देखा होगा कि बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमारे एंटीना होते हैं और उनके माध्यम से अलग अलग रेडिएशन पैटर्न्स को आ, क्या किया जाता है, जनरेट किया जाता है। तो उसको हमें ऑब्जर्व करना है। अब उसको डायरेक्ट ऐसे तो देख नहीं सकते कि कुछ भी है तो हमने देख लिया, या, या तो उसको कैलकुलेट किया जा सकता है, या फिर उसको मान लीजिएगा हमने कैलकुलेट किया, अब उसको हम बिल्कुल एग्जैक्ट देखना चाहते हैं तो देखने के लिए क्या करेंगे, सीआरओ का यूज़ करेंगे। इसके अलावा बहुत सारे जो ट्रांसड्यूसर्स होते हैं उनके भी अध्ययन करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, जैसे स्ट्रेन हो गया, टेम्परेचर हो गया, प्रेशर हो गया, इस तरीके की चीज़ें भी हम सीआरओ के माध्यम से मेज़र करते हैं। विभिन्न प्रकार के ट्रांसड्यूसर स्ट्रेन, टेम्परेचर, प्रेशर ये सब तो मेजर करते ही हैं। मॉड्यूलेशन जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं उनको मेजर करना, ट्रांसमिशन लाइन में स्टैंडिंग वेवफॉर्म जो होती हैं उनको डिटेक्ट करने के लिए भी इनका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा जो ऑसिलोस्कोप टेक्निक है उसमें कर्व जो ट्रेसर होते हैं उनका उपयोग वैक्यूम ट्यूब, ट्रांजिस्टर और इंटीग्रेटेड सर्किट जैसे एक्टिव डिवाइसों में किया जाता है। इसके द्वारा कैपेसिटेंस और इंडक्टेंस को भी मेजर किया जाता है और डायोड को भी चेक किया जाता है। इसके द्वारा विभिन्न सर्किट के जो त्रुटिपूर्ण कंपोनेंट होते हैं उनको चेक करने के लिए किया जाता है। तो ये हमारा जो सीआरओ है उसके एप्लीकेशंस हैं, इनको अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। अब यहाँ पर हम जान लेते हैं अपने सीआरओ के बारे में कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट स्पेसिफिकेशंस जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले इसकी बैंडविड्थ के बारे में जानते हैं। तो सही सी का जो वर्टिकल एम्पलीफायर है उसकी जो बैंडविड्थ है वो थ्री डी होती है। इन पॉइंट्स को जो स्टैटिक पॉइंट है, स्टैटिक पॉइंट को याद करते जाइएगा, एग्जाम में क्वेश्चन बन के पूछे जाते हैं। तो सी आर ओ का जो वर्टिकल एम्पलीफायर है उसकी जो बैंडविड्थ होती है वो थ्री डी होती है। इस मान पर ये जीरो से लेकर के पंद्रह हर्ट्ज मेगा हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी के सिग्नल को बिना अटेन्यूएशन के भी एम्पलीफाई कर सकता है। यानी कि अगर हमें कोई सिग्नल जीरो से लेकर के पंद्रह मेगा हर्ट्ज तक मेज़र करना है, मेज़र करने का मतलब उसमें हमारे पास कोई ऐसा सिग्नल है जिसकी फ्रिक्वेंसी इस रेंज की है, तो फिर हमें अपने जो वर्टिकल एम्पलीफायर हमने सी आर ओ में यूज़ किया हुआ है उसको अटेन्यूएट नहीं करना पड़ेगा, उसको वहाँ पर इस तरीके से गेन उसमें नहीं देना होगा। ये बाकी बिना अटेन्यूएशन के भी उन सिग्नल्स को इस कैटेगरी के अंतर्गत क्या कर पाएगा, एम्पलीफाई कर पाएगा। इसके अलावा इसकी वर्टिकल सेंसिटिविटी की बात करें तो ये ट्वेल्व कैलिब्रेटेड स्टेप के वन टू फाइव सीक्वेंस में वर्टिकल सेंसिटिविटी की जो वैल्यू होती है वो फाइव एम बी पर सेंटीमीटर से बीस वोल्टेज पर सेंटीमीटर होती है। वर्टिकल ये इसकी सेंसिटिविटी है। सेंसिटिविटी आपको बताई थी कि सेंसिटिविटी क्या होती है किसी भी इंस्ट्रूमेंट की। तो ये बारह कैलिब्रेटेड स्टेप के वन टू फाइव एक्विनेस के में वर्टिकल सेंसिटिविटी का जो मान होता है वो पाँच मिली वोल्ट पर सेंटीमीटर से लेकर के बीस वोल्ट पर सेंटीमीटर होता है। इसके इनपुट इंपीडेंस की बात की जाए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, जो भी स्पेसिफिकेशन आपको बताए जा रहे हैं। तो इनपुट इंपीडेंस सी आर ओ का जो इनपुट इंपीडेंस होता है वो one mega hertz sorry one mega ohm पर थर्टी पी एफ होता है। ये इसका जो इंपीडेंस है वो वन मेगा ओम पर थर्टी पी एफ होता है। इसके अलावा मैक्सिमम इनपुट की बात की जाए तो डीसी सप्लाई के लिए सी आर ओ में मैक्सिमम इनपुट की जो वैल्यू होती है वो 400 वोल्ट और एसी सप्लाई के लिए 400 पीक होता है। इस मान पर सी आर ओ को सुरक्षापूर्वक ऑपरेट किया जा सकता है। तो ध्यान लीजिएगा, ये इसकी मैक्सिमम इनपुट सप्लाई होती है 400 वोल्ट डीसी और 400 पीक जो वैल्यू होती है, हमारी करंट की जो पीक वैल्यू होती है उसको यहाँ पर अप्लाई करके हम प्राप्त कर सकते हैं। कपलिंग की बात करें तो सी आर ओ में इनपुट सेलेक्टर अटेन्यूमीटर के इनपुट सिग्नल्स को यहाँ पर कपल्ड किया जाता है। सी आर ओ में इनपुट सेलेक्टर जो अटेन्यूएटर होते हैं उनको इनपुट सिग्नल्स में कपलिंग किया जाता है। इसकी इनपुट जो कपलिंग है वो तीन पोजीशंस के स्विच में जुड़ी हुई होती है, एसी, ग्राउंड, डीसी। तो इस तरीके से इसकी कपलिंग को कनेक्ट किया जाता है। एक्यूरेसी की बात करें तो एक्यूरेसी को परसेंटेज में कैलकुलेट किया जाता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये आपके एग्जाम के लिए। तो सी आर ओ की जो एक्यूरेसी होती है वो प्लस माइनस थर्टी परसेंट होती है। इसके अलावा पावर सप्लाई की बात करें तो यहाँ पर जो पावर सप्लाई है उसके लिए वोल्टेज 220 वोल्ट और फ्रिक्वेंसी 50 हर्ट्ज और धारा का मान 400 यहाँ पर वोल्ट एम्पियर हो सकता है। तो ये पावर सप्लाई के इसमें इस तरीके के स्पेसिफिकेशन है। सीआरटी की बात करें तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन गन आंतरिक ग्रेटिक्यूल के साथ 140 mm की आयताकार ट्यूब होती है। जो हम इलेक्ट्रॉन गन का यूज़ करते हैं उसकी जो यहाँ पर जो कह सकते हैं कि इसकी जो एम्पलीट्यूड होता है या फिर इसकी जो रेंज होती है वो 140 mm की एक रेक्टेंगुलर ट्यूब बनी हुई होती है और इसका जो डिस्प्ले एरिया होता है 8 बाई टेन सेंटीमीटर का होता है। सीआरटी में जो डिस्प्ले एरिया है, एक्स वाई जो प्लॉटर होता है वो किस रेंज का होता है, 8 बाई टेन सेंटीमीटर का होता है। ट्रिगर सिस्टम की बात करें तो सीआरओ के ट्रिगर सिस्टम में मोड ऑन और mode sorry mode on on variable positive और नेगेटिव स्लोप में 30 मेगाहर्ट्ज की जो ट्रिगर है वो उस बैंडविड्थ का इसमें उपयोग किया जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको यहाँ पर हम जान लेते हैं। वो डिवाइस जो समय के साथ किसी सिग्नल के कैरेक्टरिस्टिक्स जैसे कि एम्पलीट्यूड हो गया, फ्रिक्वेंसी हो गया, उसको प्रदर्शित करती है, उसे कैथोड रे ट्यूब ऑसिलोस्कोप कहा जाता है। इसको संक्षिप्त रूप से यानी कि शॉर्ट फॉर्म में सीआरओ कहा जाता है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है लेकिन पूछा जाता है एग्जाम में। सीआरओ का कई बार फुल फॉर्म ही पूछ लिया जाता है, तो कैथोड रे ट्यूब इसका फुल फॉर्म होता है। सीआरओ के माध्यम से अत्यंत बहुत ही लो फ्रिक्वेंसी से लेकर के हायर फ्रिक्वेंसीज तक के सिग्नल्स के जो आकार हैं उनको हम बिल्कुल स्पष्ट तौर पर इसकी जो एक्स वाई प्लॉटर हैं उन पर देख सकते हैं, मेज़र कर सकते हैं, इनको ऑब्जर्व किया जा सकता है। सीआरओ के बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं जिनमें से कुछ इस प्रकार से हैं कि इसके माध्यम से एसी और डीसी दोनों प्रकार की क्वांटिटीज़ को मेज़र भी किया जा सकता है, वोल्टेज के मान को भी मेज़र किया जाता है। इसके सिग्नल्स के द्वारा पीक से peak value, root mean square value यानी कि आरएमएस वैल्यू, टाइम पीरियड जैसे जो यहाँ पर इसके पैरामीटर्स होते हैं उनको मेज़र कर सकते हैं। इसके अलावा सीआरओ के माध्यम से जो लेबॉरेटरीज हैं उनमें दो सिग्नल की फ्रिक्वेंसी के अंतर्गत जो फेज डिफरेंस आ रहा है, जिसको हम B H curve Lissajous pattern के माध्यम से देख पाते हैं, उसको हम इस सीआरओ के माध्यम से देख पाते हैं। इसके अलावा टाइम पीरियड जैसे कुछ जो रिलेशंस होते हैं उनको हम दो सिग्नल्स के बीच जो फ्रिक्वेंसी डिफरेंस हो गया, फेज डिफरेंस हो गया, टाइम पीरियड का जो डिफरेंस हो गया, उसको हम सीआरओ के माध्यम से ही पता कर पाते हैं। रेडार में इसके माध्यम से जो हमारा जो टारगेट होता है उसकी कंडीशन, उसकी जो पोजीशन होती है उसको सही तरीके से पता किया जाता है सीआरओ के माध्यम से। इसके अलावा रेडियो जो ट्रांसमिशन है उसमें सीआरओ का उपयोग किया जाता है, जिसमें आरएफ, आईएफ, एएफ जैसे जो अलग-अलग पैरामीटर्स होते हैं उनको मेज़र करने में इसका उपयोग किया जाता है। जो मेडिकल वगैरह होते हैं वहाँ पर तो आपको बता ही दिया है कि हार्ट जो है उसकी जो यहाँ पर धड़कन है उसको ग्राफ डिनोट करने के लिए सीआरओ का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा डिजिटल स्टोरेज ऑसिलोस्कोप होता है जो कि सीआरओ का ही डिजिटल एक कह सकते हैं वर्जन होता है, जिसमें डिजिटली रूप से हम सिग्नल्स को देख पाते हैं। मेमोरी में इसमें मेमोरी यूज़ की जाती है जिसमें सिग्नल्स को स्टोर भी किया जाता है। तो इस प्रकार के ऑसिलोस्कोप में कैथोड रे ट्यूब जो है वो काम में ली जाती है।
डिजिटल जो स्टोरेज ऑसिलोस्कोप होते हैं वो कुछ नहीं है, बस सी आर ओ के डिजिटल वर्जन होते हैं। डिजिटल स्टोरेज ऑसिलोस्कोप के यहाँ पर कुछ लाभ जान लेते हैं। इनको ऑपरेट करना काफ़ी आसान होता है और इनकी जो स्ट्रेंथ होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। इनका समय स्टोरेज जो टाइम होता है वो काफ़ी इनफाइनाइट तक होता है। इसमें जो कर्सर है उसकी गणना भी पॉसिबल होती है। इसमें आउटपुट सिग्नल्स को स्टोर भी किया जा सकता है। और डिजिटल स्टोरेज ऑसिलोस्कोप के माध्यम से भी X Y curve, B H curve, P B curve, इन तरीके की क्वांटिटीज, इस तरीके के ग्राफ्स को डिनोट किया जाता है। एक्स वाई जो कर्व होता है वो नॉर्मली होता है, बी एच कर्व जो होता है वो मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी और मैग्नेटिक फ्लक्स जो तीव्रता होती है उसके बीच बनाया जाता है। पी एच जो कर्व होता है वो आपका टेम्परेचर, प्रेशर वगैरह इन चीज़ों पर अप्लाई किया जाता है। प्रीटी प्रीटिगर व्यू के द्वारा ट्रिगर से पहले सिग्नल्स को क्या किया जा सकता है, इसमें प्रदर्शित किया जा सकता है। तो ये सी आर ओ के बारे में हमने इस वीडियो क्लास के माध्यम से सभी चीज़ों को कवर कर लिया है। उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। So thank you for watching.